Namaste Car और आज हम खड़े हैं british luxury sedan के सामने, जिसका नाम है Rolls-Royce Ghost. 2009 में लॉन्च हुई थी और ये 2020 का सेकंड generation वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ Petrol में एक ही मॉडल आता है जिसकी कीमत है ex showroom seven crore rupees. Henry Cloke ने डिज़ाइन की है नई Ghost. इसके england के गुडवुड प्लांट में असेंबली होती है। ऑल व्हील ड्राइव है नई Ghost. Rolls Royce Silver Seraph को रिप्लेस किया था Ghost ने। 1906 की रोल्स रॉयस Silver Ghost से लिया गया है इस कार का नाम। ये अब तक की सबसे टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड रोल्स रॉयस है। Post Opulent design फिलोसफी है। chauffer ड्रिवन के साथ क्लाइंट्स की डिमांड पे नई Ghost को रोल्स रॉयस ने काफ़ी ड्राइवर फोकस भी बनाया है। ये phantom का छोटा और एवरीडे यूज़ करने वाला वर्जन है। ये शॉर्ट व्हील बेस मॉडल है, लॉन्ग व्हील बेस मॉडल भी आता है। फ्रंट सेंसर्स हैं और ये downlit iconic Pantheon grille, Rolls Royce का लोगो, फ्रंट कैमरा और ये है solid silver spirit of ecstasy logo, gold plated का भी ऑप्शन है। और ये है लेज़र हेडलाइट एलईडी डीआरएल के साथ। लेक ऑफ बोनेट है, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं, shark fin antenna, handmade signature coach line है। इसमें कई कलर्स के ऑप्शंस हैं, डबल कोच लाइन का भी ऑप्शन है। साइड इंडिकेटर, रोल्स रॉयस का logo, electrically adjustable outside mirrors हैं कैमरा के साथ। 5.5 मीटर लेंथ है, 1.5 मीटर हाइट है और लगभग 2500 केजी कर्ब वेट है नई Ghost का। एक्सटेंडेड व्हील बेस की 5.7 मीटर लेंथ होगी। ये डार्क ब्लू कलर आप देख रहे हैं, black, grey, silver, brown, red, purple, green और वाइट को मिला के 31 कलर्स के ऑप्शंस हैं। और ये है 19 इंच के एलॉय व्हील्स, 21 इंच के एलॉयस का भी ऑप्शन है। व्हील्स में कई कस्टमाइजेशन ऑप्शंस हैं। Self righting wheel centre caps हैं, आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे।
रोल्स रॉयस के valve cap, rear disc brakes और यहाँ से भरेंगे petrol. Architecture of luxury platform पर बनी है Ghost, जिस पे phantom और cullinan भी बने हैं। Aluminium spaceframe chassis है, ऑल व्हील स्टेयरिंग है मैजिक कारपेट राइड के साथ। आगे और पीछे 50-50 वेट डिस्ट्रीब्यूशन है। 100% aluminium laser welded doors हैं बेहतर केबिन एम्बियंस के लिए। spaceframe chassis है नई Ghost की। और ये है near square LED tail light, chrome plated visible exhaust है, रियर सेंसर्स हैं, रोल्स रॉयस का logo, rear camera. Rolls Royce की 116 ईयर हिस्ट्री का सबसे सक्सेसफुल मॉडल है Ghost. High mount stop lamp. 10 साल की टेस्टिंग और डेवलपमेंट से बना दुनिया का पहला प्लानर सस्पेंशन सिस्टम है, जो व्हील वाइब्रेशन को कम करके एक शांत क्वाइट ड्राइव देगा। इसमें आगे world first upper wishbone damper unit है, जो रोड के हिसाब से सस्पेंशन को रेडी करेगा और पीछे 5 link axle self levelling high volume air suspension है। बेहतर राइड के लिए continuously variable electronically controlled shock absorbers हैं, self levelling high volume air strut assemblies के साथ, जो आज तक पहले कभी प्रोडक्शन कार में यूज़ नहीं हुए हैं। कैमरा असिस्टेड पेडेस्ट्रियन रिकॉग्निशन है, जो ड्राइवर को आसपास की मूवमेंट बताएगा। रोड रिकॉग्निशन है, जो स्टीरियो कैमरा की मदद से रोड को देखकर डैम्पर्स एडजस्ट करेगा और सही गियर भी चूज़ करेगा। सेफ्टी के अंदर 8 airbags, ABS, park assistant, आगे पीछे park distance control, stability control, self drying braking system, day और night time wild life warning, alertness assistant, 4 camera panoramic और helicopter view, collision warning, cross traffic warning, lane departure warning और self parking. Rolls Royce Phantom का छोटा वर्जन है Ghost, जिसको एवरीडे आप यूज़ कर सकते हैं। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ आपको मिलेगी 507 लीटर की बूट स्पेस।
लाइट दी गई है। यहाँ साइड में फ़र्स्ट एड किट है। और वन टच से ही क्लोज हो जाएगा बूट। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। तो ये है कोच डोर्स, जिन्हें suicide doors भी कहा जाता है। वॉलनट ट्रिम है डोर पे, कई और वुड ट्रिम्स के ऑप्शंस हैं। नीचे काफ़ी स्पेस, फास्ट चार्जिंग पोर्ट, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस, पावर विंडो के कंट्रोल, स्पीकर्स। और ये है आइकॉनिक रोल्स रॉयस अम्ब्रेला। ये commission collection umbrella specially Ghost के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। स्कफ प्लेट। और ये है blue and white leather upholstery, grey, black, white, red, brown, purple, yellow, pink, silver और ग्रीन को मिला के 49 कलर्स के ऑप्शंस हैं। सीट के पीछे पॉकेट्स और स्क्रीन्स हैं, टेबल्स हैं। और ये है star light headliner shooting stars के साथ। ब्लैक क्लॉथ और सनरूफ का भी ऑप्शन है। और ये पिकनिक टेबल और ये रियर एंटरटेनमेंट स्क्रीन। पिलर्स पे दो एसी वेंट हैं। और ये सीडी चेंजर, दो यूएसबी पोर्ट और ये एसी कंट्रोल, सीट वेंटिलेशन के बटन्स हैं, दो एसी वेंट। और ये हैं इलेक्ट्रॉनिकली डिप्लॉयबल 12 इंच की rear theatre HD touch screen. Seat के कंट्रोल्स हैं आर्म रेस्ट पे, इसको आप क्लोज भी कर सकते हैं। फिक्स्ड सेंटर कंसोल का भी ऑप्शन है। दो ग्लास होल्डर्स, आर्म रेस्ट के अंदर भी काफ़ी स्पेस है, चार्जिंग पोर्ट है। और ये है एक्सटेसी रोटरी कंट्रोलर, इससे आप दोनों स्क्रीन्स को कंट्रोल कर सकते हैं।
स्क्रीन सपोर्ट करेंगी vehicle settings, seat comfort, system settings, driving information, trip computer, applications, communication, media, radio, navigation, hooks हैं, स्टार लाइट और ये रीडिंग लाइट्स। आगे पीछे वेंटिलेटेड और मसाज सीट्स हैं और ऐसे दिखता है डैशबोर्ड। स्टीयरिंग पे भी वुड ट्रिम का ऑप्शन है। लैम्स वूल फुट मैट्स का भी ऑप्शन है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोलकर देखते हैं। यहाँ पर भी डोर पे ऊपर वुड ट्रिम है, नीचे काफ़ी स्पेस दी गई है, स्पीकर्स हैं, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं, पावर विंडो के कंट्रोल्स, ओ के कंट्रोल्स, बूट खोलने का बटन, शानदार कोच डोर्स। अपने नाम की भी आप स्कफ प्लेट बनवा सकते हैं। ऑटोमेटिक डोर्स को क्लोज करने के लिए यहाँ पीछे बटन भी दिए गए हैं। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स हैं और ऐसे दिखती हैं आगे की सीट्स। कई स्टाइल में Interior कस्टमाइजेशन ऑप्शंस भी मिलेंगे। यहाँ कुछ इंफॉर्मेशन, टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन और ये है three spoke steering, pedals, electric parking brake और ये लाइट के controls, engine start stop button.
आर्मरेस्ट के अंदर भी काफ़ी स्पेस दी गई है, लाइट है, फास्ट चार्जिंग पोर्ट है, यहाँ थोड़ी स्पेस दी गई है। और ये कैमरा का बटन, सस्पेंशन लिफ्ट करने का बटन, पार्क असिस्ट का बटन और ये डोर क्लोज करने के बटन्स और ये इंफोटेनमेंट कंट्रोलर और यहाँ दो ग्लास होल्डर्स हैं। और ये है automatic four zone climate control AC, micro environment purification system के साथ। हीटेड स्टीयरिंग का भी बटन है और ये एसी वेंट्स और ये है इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा USB, Apple CarPlay, 12.5 GB hard drive, aux, navigation, WiFi hotspot और टीवी ट्यूनर। Interior लाइटिंग आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, exterior lighting, vehicle settings, intelligent safety, steering wheel vibration, speed warning, attentiveness assistant, climate comfort, seat comfort, ये navigation, media radio, FM, notifications,
Hand painted in one stroke.
applications,
And there's only one one gentleman doing it, and now his son is also doing it.
vehicle settings, system settings,
जैसे
sound settings,
रॉयल एनफील्ड में भी है ना वो हैंड पेंटिंग,
equalizer
वो लाइन भी तो देखो हर जगह से बराबर है।
और ये spirit of ecstasy controller, raise या lower, driver profiles, vehicle setting, driving information और ये हैंडबुक
और वो बनाता भी खुद ही है, वो ब्रश ही खुद बनाता है। उसमें आता ना नेट जियो पे
और ये कैमरा 360 डिग्री व्यू के साथ और ये intelligent safety, collision warning, pedestrian alert active. ये बटन दबा के आप ऑटोमेटिक डोर क्लोज कर सकते हैं।
वही शानदार डैशबोर्ड के फिनिश, हेड अप डिस्प्ले है और ये हैंड क्राफ्टेड एनालॉग क्लॉक, दो और क्लॉक्स के ऑप्शंस हैं। वो trim, lockable glove box light के साथ और ये passenger side vanity mirror light के साथ, auto dimming rear view mirror, reading lights हैं, स्टार लाइट के कंट्रोल्स हैं, इमरजेंसी एसओएस का बटन है और ये driver side vanity mirror light के साथ और ये है लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील और ये एक्टिव क्रूज कंट्रोल और ये वॉइस कंट्रोल, फ़ोन वॉल्यूम और इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स और ये है ZF का eight H P ninety eight speed automatic transmission,
On the right hand side, the right light is on.
ये लाइट के कंट्रोल्स और ये इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग एडजस्टमेंट और ये वाइपर के कंट्रोल्स और ये है piano black laser edged hand polished star instrument cluster high gloss finish में।
Starlights पहले आते थे।
ये दिखाएगा RPM, speed, fuel level, coolant temperature,
So in every 10 seconds you will see a uh, star shooting.
average और कई इंफॉर्मेशन।
कहीं पे भी होता है, मतलब कभी कॉर्नर पे होगा, कभी यहाँ पे होगा, कभी वहाँ पे होगा। आपको
आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं Petrol engine. तो ये है 6750 cc V twelve twin turbocharge BMW N seventy four B sixty eight petrol engine, 563 horse power है, 850 एन एम टॉर्क है। ज़ीरो से 100 की स्पीड पकड़ेगी 4.8 सेकेंड्स में, 250 किलोमीटर पर आवर की लिमिटेड टॉप स्पीड है और 8 का एवरेज मिलेगा 82 लीटर के फ्यूल टैंक से। यही इंजन रोल्स रॉयस phantom और cullinan में भी यूज़ होता है। V twelve six thousand seven fifty C C engine है ये, twin turbocharged, 563 horse power है, 8 का एवरेज है। तो कैसी लगी आपको Rolls-Royce Ghost, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.